Main Abdul Qadir Hon और इसको तहरीर किया है Sarwat Nazir ने। और उसके कमरे के दरवाजे के बाहर मीरा सकते के आलम में खड़ी थी। उन्होंने दस्तक के लिए हाथ उठाया और फिर रुक गई। वो जानती थी कि अंदर से आता शोर उनकी दस्तक को अब्दुल कादिर तक नहीं पहुंचा सकता। उसने कब इतनी बुलंद आवाज़ में टीवी देखना शुरू कर दिया, वो भी म्यूज़िक। वो धीमा दब्बू शर्मीला सा लड़का जिसे वो दो हफ्ते पहले छोड़कर गई थी, किस तरह एक तनखू तेज़ रफ्तार बोल्ड लड़के में बदल गया था। इस तब्दीली ने मीरा को खुश करने के बजाय परेशानी में मुब्तला कर दिया था। मीरा समझ रही थी कि अब्दुल कादिर ने नए रास्ते की तरफ सिर्फ चंद कदम ही नहीं बढ़ाए हैं, बल्कि छलांग लगा दी है। ये जाने बगैर के रास्ते पर खारियां कठिन तो नहीं, गड्ढे या गहरी खाइयाँ तो नहीं जिनमें गिरने का ख़तरा हो। मीरा कुछ देर दरवाजे के बाहर खड़ी रहीं, फिर उन्होंने फ़ोन मिलाना शुरू किया। हेलो अब्दुल समद, कैसे हैं आप? कब तक वापसी है आपकी? नहीं, मैंने अपना जनवरी का प्रोग्राम कैंसिल कर दिया है। आप आएँ फिर बताऊंगी। आप भी प्लीज़ जल्दी आने की कोशिश करें। नहीं, कोई परेशानी तो नहीं, लेकिन हो भी सकती है। आप प्लीज़ जल्द आएँ। हाँ अब्दुल कादिर। मीरा रुक गई। उन्होंने दरवाजे की जानिब देखा जहाँ से तेज़ म्यूज़िक की आवाज़ आ रही थी। हाँ, अब्दुल कादिर भी ठीक है, बल्कि कुछ ज़्यादा ही ठीक है। मीरा मेन डोर से बाहर निकलने वाली थी जब अब्दुल कादिर बालाई मंजिल की सीढ़ियाँ तेज़ी से उतरता हुआ उनके करीब आया। मम्मी, मम्मी मुझे कुछ पैसे चाहिए थे। वो जल्दी में था। मीरा जो पर्स में से अपना मोबाइल और गाड़ी की चाबी तलाश कर रही थी, रुक गई। उन्होंने अब्दुल कादिर पर नज़र डाली और पुराने अब्दुल कादिर को तलाश करना चाहा, लेकिन वो अब कहीं नहीं था। कितने पैसे चाहिए? मीरा ने ज़बरदस्ती चेहरे पर बशाशत फैला ली। आप कितने दे सकती हैं? उसने उल्टा सवाल कर डाला। मीरा ने बगौर उसके चेहरे की जानिब देखा। उसकी आंखों में बेकरारी थी, उसके वजूद में इज़्तिराब था। जितने तुम चाहो। मीरा उसकी जानिब बगौर देखते मोहब्बत से बोली, मुझे मुझे पचास हज़ार चाहिए। अब्दुल कादिर कुछ सोचते हुए बोला। मीरा को हैरत का झटका लगा। पाँच सौ, पाँच हज़ार, पंद्रह हज़ार तक तो वो तवक्का कर सकती थी, लेकिन पचास हज़ार?
क्या मैं पूछ सकती हूँ तुम्हें पचास हज़ार क्यों चाहिए? कुछ तौक़फ़ के बाद मीरा ने क्रेडिट कार्ड पर्स में से निकालकर अब्दुल कादिर को देखते हुए पूछा। I am sorry mummy, फ़िलहाल तो मैं सिर्फ ये जानता हूँ कि मुझे पैसे चाहिए, लेकिन क्यों चाहिए ये मैं अभी खुद भी नहीं जानता। अब्दुल कादिर कुछ कंफ्यूज सा बोला। मीरा के चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। अब्दुल कादिर अभी इतना भी नहीं बदला, मीरा ने दिल में सोचा। ठीक है, जब तुम फैसला कर लो तो मुझे बता देना। मैं देखना चाहती हूँ कि मेरा बेटा इन पैसों का क्या करना चाहता है। प्रॉमिस। मीरा दोस्ताना अंदाज में उसकी जानिब हाथ बढ़ाकर बोली। प्रॉमिस। अब्दुल कादिर ने उनका हाथ थामा और क्रेडिट कार्ड जेब में निकालकर जल्दी से बाहर निकल गया। मीरा के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। अब्दुल कादिर अभी इतना भी नहीं बदला, मीरा ने दिल में सोचा। ठीक है, जब तुम फैसला कर लो तो मुझे भी बताना। मैं देखना चाहती हूँ कि मेरा बेटा इन पैसों का क्या करना चाहता है। प्रॉमिस। मीरा दोस्ताना अंदाज में उसकी जानिब हाथ बढ़ाकर बोली। प्रॉमिस। अब्दुल कादिर ने उनका हाथ थामा और क्रेडिट कार्ड जेब में डालकर जल्दी से बाहर निकल आया। गाड़ी में बैठकर उसने हॉर्न दिया। चौकीदार ने गेट खोला। अब्दुल कादिर ने बड़ी महारत से गाड़ी रिवर्स की और तेज़ी से गेट से निकालकर मीरा की नज़र से गायब हो गया। मीरा कितनी देर खड़ी सोचती रह गई। मैं अब्दुल कादिर के बारे में कहीं ओवर कॉन्शियस तो नहीं हो गई? अब्दुल कादिर तो अब नॉर्मल लड़कों की तरह बिहेव कर रहा है। मैंने ख्वामखा अब्दुल समद को उसके बारे में परेशान किया। लड़कियों से दोस्ती कोई काबिल एतराज़ या मायूब बात नहीं। मैं शायद इकलौता बच्चा होने की वजह से ज़्यादा हसास होती जा रही हूँ। मीरा ऐसी बहुत सी सोचें अपने आप को मुतमईन करने के लिए सोच रही थी, लेकिन बेचैन करने वाली, दिल को बेसुकून करने वाली घंटी दिमाग में जूं की तूं बजती जा रही थी। बुटीक पहुंचकर मीरा ने अब्दुल कादिर के दोस्त फराज को फ़ोन किया। हेलो बेटे, कैसे हैं आप? मीरा खुशदिली से बोली। I am fine aunty, अच्छा हुआ आपका फ़ोन आ गया, वरना मैं आज आपको ख़ुद फ़ोन करने वाला था। फराज की पुरतफ़क्कुर आवाज़ मीरा के कानों से टकराई। मीरा जो फराज से अब्दुल कादिर की नई दिलचस्पियों के बारे में पूछने वाली थी, इस बात से मज़ीद परेशान हो गई। बज़ाहिर तो वो दोस्ताना अंदाज में अब्दुल कादिर को क्रेडिट कार्ड दे चुकी थी, लेकिन अंदर से वो परेशानी में मुब्तला थी कि उसे इतने पैसों की क्या ज़रूरत पड़ गई। वो अब्दुल कादिर जो इससे पहले पूरे महीने पाँच सौ से ज़्यादा खर्च नहीं करता था, अब इकट्ठे पचास हज़ार रुपये मांग रहा था। मैं काफ़ी देर से अब्दुल कादिर के नंबर पर ट्राई कर रही हूँ तो उसका फ़ोन नहीं मिल रहा। मैंने सोचा वो शायद आपकी तरफ होगा।
आंटी, मेरी और उसकी तो दो हफ्तों से मुलाकात नहीं हुई। मैंने उसे कई बार फ़ोन किया, लेकिन उसका फ़ोन हमेशा बंद मिलता है। ओ आई सी। मीरा के मुंह से इज़्तिराबी अंदाज में निकला। आप दोनों की क्या कोई नाराज़ी चल रही है? नहीं आंटी, कोई नाराज़ी नहीं है, लेकिन मुझे लगता है उसने नए दोस्त बना लिए हैं। अच्छा, आप जानते हैं उनको? मीरा कुछ हिचकिचाते हुए बोली। आंटी, मैं नहीं जानता, लेकिन पिछले हफ्ते मेरे पापा के सेक्रेटरी ने अब्दुल कादिर को रात के वक्त कुछ लड़कों के साथ देखा था। उन्होंने रिजवान साहब की मोटरसाइकिल को हिट किया था और फिर वहाँ से गाड़ी भगा ले गए। वो तो शुक्र है रिजवान साहब को ज़्यादा चोट नहीं लगी। उन्होंने अब्दुल कादिर को पहचान लिया था। अगले दिन उन्होंने रिपोर्ट भी दर्ज करवाई थी, लेकिन मेरे कहने पर अब्दुल कादिर का नाम नहीं दिया। मैं जानता हूँ अब्दुल कादिर ऐसा लड़का नहीं है। मीरा फ़ोन हाथ में पकड़े सुनसी बैठी हुई थी। जिस बात को पूछने के लिए उन्होंने फराज को फ़ोन किया था, वो तो वो पूछ ही ना सकी और नई परेशानी मोल ले बैठी थी। वो अभी सारे पहलू पर गौर कर रही थी कि फ़ोन पर एसएमएस की बेल हुई। उन्होंने बटन प्रेस किया तो मीरा के बैंक की जानिब से मैसेज था कि अभी अभी आपके अकाउंट से बत्तीस हज़ार रुपये निकलवाए गए हैं। अब्दुल कादिर ऐसा लड़का नहीं है। मीरा के दिमाग ने उन्हें तसल्ली देने की कोशिश की, मगर उनका दिल इसको कबूल करने पर तैयार नहीं था। पीसी की ख्वाबनाक लॉबी में चलते हुए ज़रीन की आंखों में तहीर और इस्तिजाब था, जबकि अब्दुल कादिर के पूरे वजूद में घबराहट के साथ साथ एक जोश की सी कैफियत थी। उसने रिजर्व की हुई टेबल के करीब पहुंचकर ज़रीन के लिए कुर्सी खिसकाई। ज़रीन खामोशी से कुर्सी पर बैठ गई। अब्दुल कादिर ज़रीन के सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। पीसी का ख्वाबनाक डाइनिंग रूम, मध्यम रोशनियां, धीमी धीमी मगरबी मौसीकी, लोगों की दबी दबी सी सरगोशियां। अब्दुल कादिर ने इस फसुखेज माहौल से निगाहें उठाकर अपने सामने बैठी ज़रीन पर जमा दी। मेज़ के दरमियान रोशन की गई लरसती मोमबत्तियों की रोशनी ज़रीन के नौखेज़ सुर्ख व सफ़ेद चेहरे और गहरी सब्ज़ आंखों पर पड़ रही थी। तुम मुझे यहाँ डिनर के लिए लाने वाले थे तो मुझे पहले तो बता तो देते, मैं ढंग से तैयार होकर आती। ज़रीन कदरे झंझला कर बोली, तुम तो अभी भी अच्छी लग रही हो। अब्दुल कादिर ज़रीन की आंखों की गहराई में डूबे हुए बोला, खाक अच्छी लग रही हूँ। पिछले दो दिनों से इस जीन्स और फिटेड टी शर्ट में घूम रही हूँ। ना तुमने मुझे कपड़े चेंज करने दिए और ना ही बॉबी और पाशा को फ़ोन करने दिया। इतनी जल्दी मचाई। ज़रीन जिसने ऊंची पोनी टेल बना रखी थी, सर झटक कर बेजारी से बोली, मैं पाशा और बॉबी को खुद ही बुलाना नहीं चाहता था। आज मैं सिर्फ तुम्हारे साथ डिनर करना चाहता था। अब्दुल कादिर ज़रीन को पर्स से मोबाइल निकालता देखकर जल्दी से बोला, जरीन ने अचानक मोबाइल से नज़रें हटाकर अब्दुल कादिर की जानिब देखा। उसकी आंखों में चमक आ गई। उसने होठों को सुकेड़ कर सीटी बजाई। खैर तो है, मुझे प्रपोज करने का तो इरादा नहीं। तुम्हें तुम्हें कैसे पता चला? अब्दुल कादिर जो अपनी घबराहट को बमुश्किल काबू करके बैठा था, बेतरह घबरा गया। सारे हालात उसी तरफ इशारा कर रहे हैं। ये कैंडल लाइट डिनर, तन्हाई और तुम्हारा यूं ड्रेसअप होना। आखिरी बात कहते हुए वो उसकी तरफ देखकर बेइख्तियार हंसने लगी। अब्दुल कादिर आज ड्रेस सूट में मलबूस था। ये सूट पिछले साल मीरा इंग्लैंड से मार्क्स एंड स्पेंसर की शॉप से ख़रीद कर लाई थी, लेकिन बेहद इसरार के बावजूद अब्दुल कादिर ने ये सूट कभी नहीं पहना, अपने कज़न की शादी पर भी नहीं, जहां बारात पर सब ने सियाह डिनर सूट पहन रखे थे। अब्दुल कादिर ढीली ढाली शर्ट और जीन्स में घूमता रहा, लेकिन आज उसने बड़े एहतमाम से वो सूट पहना था। मगर जरीन की हंसी वो रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। I am sorry sorry. Zareen ने गिलास उठाकर पानी पिया, टिश्यू पेपर से आंखों में आया पानी साफ किया। अब्दुल कादिर को जरीन का यूं हंसना बिल्कुल बुरा नहीं लग रहा था, बल्कि वो हंसती हुई जरीन को बड़े प्यार से देख रहा था। दरअसल एक यूं तुम्हारा सूट अच्छा है, बस तुम पर कुछ अजीब लग रहा है। जरीन अपने तौर पर अब्दुल कादिर को बहलाकर बोली। तुम्हें सूट अच्छा नहीं लग रहा? मैं आइंदा कभी सूट नहीं पहनूंगा। अब्दुल कादिर की खोई खोई सी आवाज़ आई। जरीन को अब्दुल कादिर की आवाज़ में अजीब सी अजनबियत का एहसास हुआ। अरे नहीं नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, मैं तो मजाक कर रही थी। जरीन तेज़ी से बोली। तुम तो बड़े कूल लग रहे हो इस सूट में। लेकिन अब्दुल कादिर ने गोया उसकी आखिरी बात सुनी ही नहीं। लेकिन मैं मजाक नहीं कर रहा था, अब्दुल कादिर उसी गुमसुम से अंदाज में बोला। अच्छा छोड़ो इस बात को, बताओ सरप्राइज़ क्या था जो तुम मुझे देना चाहते थे? जरीन ने बात बदलना चाही। अब्दुल कादिर ने कोट के अंदरूनी जेब में हाथ डाला और एक छोटी सी डिबिया निकाली। डिबिया का ऊपरी ढक्कन ट्रांसपेरेंट था। अब्दुल कादिर ने वो डिबिया मेज़ पर खिसकाकर जरीन की जानिब कर दी। जरीन डिबिया का ढक्कन खोले बगैर देख सकती थी कि उसमें एक बेशकीमत डायमंड रिंग चमक रही थी। जरीन हैरत ज़दा इस सिंगल डायमंड वाली कीमती रिंग को देखती रही। इससे पहले उसे अक्सर दोस्तों से तहाइफ मिलते थे, चॉकलेट्स, बुक्स, सीडीज़, परफ्यूम वगैरह, लेकिन इस तरह का गिफ्ट उसे कभी नहीं मिला था। ये क्या है? जरीन कुछ देर के बाद हैरानी से बोली। ये गिफ्ट है तुम्हारे लिए। अब्दुल कादिर जोश से बोला।
लेकिन ये तो बहुत एक्सपेंसिव है, मैं ये नहीं ले सकती। ज़रीन कुछ घबरा कर बोली। नहीं, ये बिल्कुल भी महंगी नहीं है, सिर्फ बत्तीस हज़ार की है। अब्दुल कादिर जल्दी से बोला। Are you crazy ये क्यों? ये थर्टी टू थाउजेंड की है और तुम कह रहे हो ये बिल्कुल महंगी नहीं है। ज़रीन अब मज़ीद हैरान थी। तुम्हें देने के लिए ये बिल्कुल भी एक्सपेंसिव नहीं है। अब्दुल कादिर की आंखों में उसकी बातों में ऐसी दारफ्तगी थी कि ज़रीन कुछ देर के लिए चकरा सी गई। लेकिन मैं इसे कबूल नहीं कर सकती। ज़रीन ने डिबिया को खोले बगैर मेज़ पर अब्दुल कादिर की जानिब खिसका दिया। अब्दुल कादिर के चेहरे पर तारीक साया लहरा गया। लेकिन क्यों? You know, रिंग देने का क्या मतलब होता है? ज़रीन उसे एहसास दिलाने वाले अंदाज में बोली। पहले नहीं जानता था, लेकिन जब से तुमसे मिला हूँ तो मुझे दूसरी बातों के अलावा ये भी जान गया हूँ। क्या मतलब? ज़रीन मारे हैरत के सिर्फ यही कह सकी। I mean I love you and I want to marry you. Abdul Qadir ने इतने आराम से इतनी बड़ी बात कह दी। ज़रीन अब्दुल कादिर की बात और अब्दुल कादिर ख़ुद अपनी बात की हैरानी में कुछ देर खामोश बैठे रहे। सर, क्या लेंगे आप? वेटर की आमद से दोनों की खामोशी टूट गई। कुछ नहीं, दोनों बेक वक्त बोले। वेटर मुस्कुराता हुआ दोनों की टेबल से हट गया। अगर ये जोक था तो बहुत ही सिली जोक था, और अगर तुम सीरियस हो तो अभी हमारी उम्र नहीं है इन मामलात में सीरियस होने की। ज़रीन कुछ देर के बाद मतानत से बोली, ये जोक नहीं है, मैं बिल्कुल सीरियस हूँ और मैं जानता हूँ तुम सत्रह साल की हो और मैं उन्नीस साल का हूँ। कम गो धीमा शर्मीला अब्दुल कादिर बेधड़क होकर बोल रहा था। फिर भी इस तरह की स्टूपिड बात कर रहे हो। ज़रीन की हैरत में अब गुस्सा हावी होने लगा था। ठीक है, अभी शादी नहीं करते, अभी सिर्फ इंगेजमेंट कर लेते हैं। शादी जब तुम कहोगी तब कर लेंगे। ओफो एक्यू, क्या हो गया है तुम्हें? अभी तो मुझे पढ़ना है, अभी तो मेरा ओ लेवल का रिजल्ट नहीं आया, तुम्हारा ए लेवल मुकम्मल नहीं हुआ, तुम किस चक्कर में पड़े हो? दो साल, चार साल, आठ साल, जब तक तुम कहो मैं तुम्हारा इंतज़ार करने को तैयार हूँ। अब्दुल कादिर ज़रीन के लिए लहजे की तलखी को खातिर में ना लाते हुए अपनी धुन में बोलता चला गया। ए क्यू, तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो, लेकिन मैं तुमसे कभी भी शादी नहीं कर सकती। अब्दुल कादिर के लहजे ने ज़रीन को नरम पड़ने पर मजबूर कर दिया। क्यों, क्यों नहीं कर सकती? अब्दुल कादिर ने अपने टूटते दिल को सहारा देते हुए पूछा। क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करती। ज़रीन अब्दुल कादिर को समझाने वाले अंदाज में बोली। अब्दुल कादिर को यूं लगा जैसे किसी ने उसे पहाड़ की चोटी से धक्का देकर गिरा दिया हो। तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं? क्यों? तुम्हें मुझसे मोहब्बत क्यों नहीं है? अब्दुल कादिर की घबराहट दोबारा से उसे जकड़ चुकी थी।
बस नहीं है मुझे तुमसे मोहब्बत। मोहब्बत कोई ज़बरदस्ती तो नहीं की जाती। तुम मेरे अच्छे दोस्त हो, लेकिन मोहब्बत? I am sorry, ये तो मैं तुमसे नहीं कर सकती। मुझमें क्या कमी है? मुझमें क्या खामी है मुझे बताओ। मैं अपने अंदर से सारी खामियां दूर कर दूंगा। जैसा तुम कहोगी वैसा बन जाऊंगा, जैसे तुम चाहोगी वैसा करूंगा। अब्दुल कादिर की आंखों और आवाज़ में नमकीन पानी का लर्जा तारी था। एक यू तुम समझ नहीं रहे हो। ज़रीन उसकी कैफियत से उलझन में मुब्तला हो गई थी। नहीं ज़रीन, तुम नहीं समझ रही हो। मैं अब तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। मैं तुम्हारे साथ जीना चाहता हूँ। उसकी आंख से आंसू लुढ़क कर डिबिया के शीशे पर जा गिरा। मैं अपने आप को बदल दूंगा ज़रीन, जैसा तुम चाहोगी वैसा बन जाऊंगा। अब्दुल कादिर की आंखों से आंसू बेइख्तियार गिरते चले जा रहे थे। बहुत हो गया एक्यू, मैं ना तुमसे मोहब्बत करती हूँ और ना ही कोई शादी वादी करूँगी। ज़रीन ये कहकर झटके से कुर्सी से उठ खड़ी हुई। इर्द गिर्द का ख्वाबनाक फसुखेज माहौल यकलख्त तारीकी में डूब गया। ज़रीन अब्दुल कादिर को मेज़ पर अकेला बैठा छोड़कर चली गई थी। पीसी का पूरा डाइनिंग हॉल किसी कब्रिस्तान की मानिंद हो गया था। सारी मेज़ें कब्रों का रूप धार गई थीं। अब्दुल कादिर अपनी पहली मोहब्बत की कब्र पर बैठा आंसू बहा रहा था। वो मोहब्बत जिसने अभी सांस लेना शुरू किया था, जिसने अभी परवान चढ़ना था, वो मोहब्बत जिसमें सुपुर्दगी थी, बदल देने की ताकत थी, वो मोहब्बत जो पाए बगैर, अपना आप मनवाए बगैर मर गई थी। अब्दुल कादिर कितनी देर वहां बैठा सिसकियों से रोता रहा। लाउंज के सोफे पर दोनों कॉफ़ी के मग थामे खामोशी से बैठे थे। मीरा अब्दुल समद से कुछ तसल्ली आमेज़ फ़िक्रे सुनना चाहती थी और अब्दुल समद इस सोच में गुम थे कि मीरा किस बात पर फ़िक्रमंद है। मुझे तो तुम्हारी फ़िक्रमंदी की वजह बिल्कुल समझ में नहीं आ रही। चार रोज़ हुए हैं मुझे आए हुए, मुझे तो अब्दुल कादिर में कोई अनोखी अजीब बात नज़र नहीं आई। क्या अब्दुल कादिर बिल्कुल वैसा है जैसा आप छोड़कर गए थे? मीरा बदस्तूर फ़िक्र के समंदर में गोता जन थी। हाँ ठीक है, मुझे अब्दुल कादिर को बदला सा महसूस हुआ है, लेकिन I think ये अच्छा चेंज है। अब्दुल समद ने कॉफ़ी का घूंट भरा। वो बदल गया है, लेकिन उस बदलने में उसका शऊरी अमल दखल नहीं है। वो किसी के ज़ेरे असर बदला है। मीरा सामने खिड़कियों से बाहर लॉन में फैलती तारीकी पर नज़र जमाए बोली, तुम्हारे ख्याल में किसने उसे बदलने पर मजबूर किया है? अब्दुल समद ने बगौर उसकी तरफ देखा। I think he is in love. मोहब्बत वोहब्बत के चक्कर में पड़ गया है। मीरा यूं ही तारीकी पर नजरें गाड़े बोली। ओ कम ऑन मीरा, इस उम्र में सब बच्चे इस फेज से गुजरते हैं। क्रश होना, पसंद करना, किसी पर यूं मर मिटना, इट इज़ नेचुरल। तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि तुम्हारा बेटा अब नॉर्मल लड़कों की तरह बिहेव कर रहा है। अब्दुल समद, मैं नहीं चाहती कि कोई उसे इस हद तक आगे ले जाए कि पीछे मुड़ना उसके लिए मुश्किल हो जाए। वो नॉर्मल और नेचुरल की हद से आगे बढ़ रहा है, जो उसके लिए ख़तरनाक हो सकती है। मीरा ने अब तारीकी से नज़रें हटाकर अब्दुल समद की जानिब देखा। अब्दुल समद, वो लड़की उस पर इतनी हावी हो गई है कि तीन हफ्तों में उसने उन्नीस साल अब्दुल कादिर की ज़ात से हटाकर दूर रख दिए हैं। जो कुछ मैं उन्नीस साल में अब्दुल कादिर से ना मनवा सकी, उसने दो हफ्तों में कर दिखाया है। And you feel jealous? Abdul Samad की आवाज़ में हैरत थी। आप समझ नहीं रहे अब्दुल समद, मैं जेलस नहीं हूँ, मैं अब्दुल कादिर के लिए फ़िक्रमंद हूँ। अगर ये सब कुछ किसी आम नॉर्मल लड़के के साथ होता तो उसके लिए इस तजर्बे को सहना, उसके बाद उसमें नाकामी को बर्दाश्त करना कोई मुश्किल ना होता। लेकिन अब्दुल कादिर जैसे लड़के के लिए इस तजर्बे की भट्टी से सही सलामत निकल आना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अब्दुल समद, मैं नहीं चाहती कि कोई उसे इस हद तक आगे ले जाए कि पीछे मुड़ना उसके लिए मुश्किल हो जाए। वो नॉर्मल और नेचुरल की हद से आगे बढ़ रहा है, जो उसके लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है। मीरा ने अब तारीकी से नज़रें हटाकर अब्दुल समद की जानिब देखा। अब्दुल समद, वो लड़की इस पर इतनी हावी हो गई है कि तीन हफ्तों में उसने उन्नीस साल अब्दुल कादिर की ज़ात से हटाकर दूर रख दिए हैं। जो कुछ मैं उन्नीस साल में अब्दुल कादिर से ना मनवा सकी, उसने दो हफ्तों में कर दिखाया है। And you feel jealous? Abdul Samad की आवाज़ में हैरत थी। आप समझ नहीं रहे अब्दुल समद, मैं जेलस नहीं हूँ, मैं अब्दुल कादिर के लिए फ़िक्रमंद हूँ। अगर ये सब कुछ किसी आम नॉर्मल लड़के के साथ होता तो उसके लिए इस तजर्बे को सहना, इसके बाद इसमें नाकामी को बर्दाश्त करना कोई मुश्किल ना होता। लेकिन अब्दुल कादिर जैसे लड़के के लिए इस तजर्बे की भट्टी से सही सलामत निकल आना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। I am sorry मीरा, तुम इस वक्त सिर्फ मुझे एक पसेसिव माँ लग रही हो जो अपने बेटे की ज़िंदगी में किसी दूसरी औरत, चाहे वो कोई टीन एज लड़की ही क्यों ना हो, उसे बर्दाश्त नहीं कर पा रही है।
आप मुझे ऐसा रिजिड ख्याल करते हैं? मीरा की आवाज़ सदमे से भर्रा गई। मीरा, ये हकीकत है। तुमने दरअसल अब्दुल कादिर की ज़िंदगी को खुद मुरत्तब करने, तश्कील देने का प्लान बनाया है। पहले तुमने चाहा कि वो मेरे अब्बा अम्मी के पास रहे, वो वहाँ रहा। फिर तुम्हें वहाँ का माहौल अपने मिजाज के मुताबिक ना लगा तो तुम उसे अपने पास ले आई। यहाँ आकर तुमने उसे मेरी मुखालफत के बावजूद मरी के स्कूल में दाखिल करवा दिया। वहाँ कुछ अरसा गुजरने के बाद तुम्हें उसकी शख्सियत में डरपोक और बुज़दिल रवैये का एहसास हुआ। वहाँ से तुमने उसे कैडेट कॉलेज में करवा दिया। तुमने हमेशा उसे अपने रास्ते पर चलाने की कोशिश की। हमेशा उसे वैसा बनाना चाहा जैसा तुम चाहती थी कि वो बने। अब अगर तुम्हारी गैर मौजूदगी में उसने कोई नया रास्ता तलाश कर लिया है तो तुम बर्दाश्त नहीं कर पा रही हो। अब्दुल समद की बातों से मीरा कुछ देर के लिए सख्ते के आलम में बैठी रही। अब्दुल समद ने जो कुछ कहा था वो काफ़ी हद तक सही भी था, मगर वो नए रास्ते पर बहुत तेज़ी से भाग रहा है। वो गिर जाएगा, चोट खा लेगा, टूट जाएगा। फिर उसको संभालना, उसकी शख्सियत में बड़ी दरारों को भरना बहुत मुश्किल हो जाएगा अब्दुल समद, बहुत मुश्किल। मीरा की आवाज़ एक सिसकी की सूरत में अब्दुल समद तक पहुँची। इस उम्र में लगने वाली चोटें जल्द ठीक हो जाती हैं, तुम फिक्र ना करो। अब्दुल समद ने मीरा के करीब बैठकर उनके गिर्द बाजू हमाइल कर दिए। मीरा ने सुपुर्दगी के साथ अपना सर अब्दुल समद के कंधे पर टिका दिया। कुछ देर के लिए मीरा को अपने वजूद में सुकून, तमानियत की लहर उतरती महसूस हुई। बाहर की तारीकी जो उनके अंदर तक फैले जा रही थी, कुछ कम होती महसूस हुई। लेकिन जब मीरा ने अपनी मूंदी हुई आँखें खोली तो वो और अब्दुल समद दोनों एक ही समत देख रहे थे। सीधा सामने मेन डोर के दरवाजे पर घुटनों के बल अब्दुल कादिर गिरा हुआ था। उसका सर झुका हुआ था। वो दोनों सोफे से उठकर बेसाख्ता अब्दुल कादिर की जानिब बढ़े थे। क्या हुआ? क्या हुआ अब्दुल कादिर? क्या हुआ है हनी? दोनों घुटनों के बल उसके पास बैठे पूछने लगे। अब्दुल कादिर का पूरा वजूद अजियत के बायस झटके खा रहा था। आँसू गालों से बहते हुए मार्बल के फर्श पर गिर रहे थे। बिखरे बाल, मट्टी धूल में अटा हुआ सियाह सूट, जूतों के गिर्द कीचड़, खुले तस्मे, वो ना जाने कहाँ कहाँ की खाक छानता, किसी को ढूंढता हुआ बेखुदी के आलम में यहाँ आ निकला था।
वो वो मुझसे मोहब्बत नहीं करती बाबा। मैंने उससे कितना कहा कि मैं उसके बगैर नहीं रह सकूँगा। मैं उसके साथ जीना चाहता हूँ बाबा। वो नहीं मानी। मैंने कितना कहा, मम्मी, मैंने उससे कहा कि जैसा तुम चाहोगी मैं वैसा वैसा बन जाऊँगा। मम्मी, वो फिर भी चली गई। आंसुओं, सिसकियों के दरमियान वो बेरत्ब सब बोलता जा रहा था। बाबा, वो क्यों चली गई? उसने जो कहा, मैंने किया उसकी उसकी हर बात मानी, फिर वो क्यों चली गई? यूँ बेखुदी के आलम में रोते अब्दुल कादिर को देखकर अब्दुल समद को पाँच साल अब्दुल कादिर याद आ गया, जब वो उसे पहली बार बोर्डिंग में दाखिल करवाकर वापस आने वाले थे। वो तब भी यूँ ही बिलक बिलक कर रोया था। मरी स्कूल के लंबे लंबे बरामदों में अब्दुल समद को अब्दुल कादिर की सिसकियाँ ताकुब करती महसूस हुई थी। बाबा, मुझे छोड़कर नहीं जाएँ। मम्मी, मैं आपके साथ जाऊँगा। लेकिन तब भी वो दोनों दिल सख्त करके उसे छोड़ आए थे। वो चली गई बाबा, वो। अब्दुल समद ने उसे सहारा देकर खड़ा करने की कोशिश की, लेकिन वो वहीं घुटनों के बल बैठा रोता रहा और बिलाखिर एक तरफ लुढ़क गया। मीरा के मुंह से चीख निकल गई।
यहाँ पर ये पार्ट इख्तिताम को पहुँचा। मज़ीद पार्ट सुनने के लिए उर्दू नॉवेल्स अवर प्राइड को like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, share कीजिए, comment करना मत भूलिएगा।